मेरे पास बहुत कमेंट्स आने लगे कि भाई क्या आपका Google Adsense का अकाउंट डिसेबल हो गया, क्योंकि आपकी वेबसाइट में, techno vedant वेबसाइट में Google Adsense का कोई भी कोड नहीं है, कोई भी ऐड शो नहीं कर रही। मैं इसके बारे में डिटेल्स में बताऊंगा। पहले मैं सोच रहा था कि क्या करूं बोल के, पर अब लगता है मुझे आप सबको सच बताना पड़ेगा। अगर आप जानना चाहते हैं कि ऐसा क्या हुआ और किस वजह से ये सारी चीजें होती है जिससे कि Google Adsense का अकाउंट डिसेबल हो जाता है, सस्पेंड हो जाता है, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और आप बिल्कुल भी ऐसी गलती मत करना जिस गलती से आपका अकाउंट सस्पेंड हो जाए या फिर डिसेबल हो जाए। पर उससे पहले मैं हमेशा की तरह एक बात बोलूंगा, अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें और इस बेल आइकन को प्रेस करने के बाद ऑल के ऊपर जरूर क्लिक करें। मैं हूं vedant और welcome है आपका techno vedant चैनल में। सबसे पहले तो मैं आपको प्रूफ दिखा देता हूं, शायद कईयों को नहीं पता होगा कि मेरी वेबसाइट में गूगल की एड्स नहीं आ रही। यहाँ पर आप देखेंगे मैं अपनी मेन वेबसाइट में आ चुका हूँ और साइड बार में भी देखेंगे, टॉप में भी देखेंगे, हेडर में, प्लस पोस्ट के नीचे भी देखेंगे, कहीं पे भी मेरी Google Adsense की एड्स शो नहीं कर रही। अगर मैं किसी पोस्ट को ओपन भी कर रहा हूं तो भी आप देखेंगे फ्रेंड्स, उस पेज के अंदर, मतलब उस पोस्ट के अंदर कहीं पे भी Google Adsense की एड्स बिल्कुल नहीं आ रही। सबसे पहले तो मैं इसके कुछ रीजन बता देता हूं। सबसे पहला रीजन फ्रेंड्स, आप कभी भी अपने फ्रेंड्स को, रिलेटिव्स को या फिर जो भी आपके नियर एंड डियर है उनको कभी भी एड्स पे क्लिक करने के लिए ना बोले। काफी नए ब्लॉगर ऐसे होते हैं, चाहे वर्डप्रेस यूज कर रहे हैं या ब्लॉगर यूज करते हैं, उससे कुछ मैटर नहीं करता। काफी नए लोग ऐसे होते हैं जिन्हें एड्स का लालच होता है, पैसे का लालच होता है, एड्स पे खुद क्लिक कर देते हैं इस चक्कर में कि हमारी इनकम स्टार्ट हो जाएगी। नहीं तो VPN use करते हैं या फिर अपने family member, brother, sister, mummy papa, किसी के भी मोबाइल से अपनी वेबसाइट को ओपन करके एड्स को क्लिक करने लग जाते हैं। मोस्टली तो फ्रेंड्स लोग यही करते हैं, अपने फ्रेंड्स को बोलते हैं और VPN use करने के लिए बताते हैं और उन्हीं के फ्रेंड्स एड्स पे क्लिक करते हैं और अपनी कोई कमीशन सेट कर लेते हैं। तो ये चीज आप बिल्कुल भी ना करें। गूगल का एल्गोरिदम इतना स्मार्ट हो चुका है कि आपकी इस चीज को 3-4 दिन नहीं, हो सकता है एक हफ्ते के अंदर ही उसे ट्रैक कर लेगा। और अगर आप बहुत स्मार्ट निकले तो हद से हद फ्रेंड्स आप एक पेमेंट ही ले सकते हो गूगल की तरफ से, उसके बाद आपकी सारी मेहनत बेकार हो जाएगी। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। मे भी आप में से काफी लोगों को पता होगा कि Google Adsense को सिर्फ एक ही नाम से क्रिएट करा जा सकता है। फॉर एग्जाम्पल, मेरा नाम vedant मल्होत्रा है तो मैं Google Adsense का एक ही अकाउंट बनाऊंगा। अगर मैं मल्टीपल अकाउंट्स बनाता हूं vedant मल्होत्रा के नाम से, सेम एड्रेस उसमें डाल के, सेम बैंक की डिटेल्स डाल के, तो डेफिनेटली मेरे मल्टीपल अकाउंट्स हो जाएंगे और उस केस में भी मेरा Google Adsense का अकाउंट सस्पेंड हो जाएगा या फिर डिसेबल हो जाएगा। ये गलती आपने बिल्कुल भी नहीं करनी। आप अपने फैमिली मेंबर के नाम से अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, एक अकाउंट आपके नाम से, एक आपके ब्रदर सिस्टर, मदर फादर, कोई भी हो सकता है, कजन, वाइफ, आपके बच्चे भी हो सकते हैं, पर उनकी एज 18 प्लस होनी चाहिए।
इस तरह से फ्रेंड्स आप काफी सारे Google Adsense के अकाउंट्स क्रिएट कर सकते हैं। थर्ड पॉइंट, अगर आपने उसका ध्यान नहीं दिया तो उसका ध्यान जरूर दे। आपको फेसबुक, व्हाट्सएप, Instagram, इसमें बहुत सारे ग्रुप्स मिल जाएंगे जहां से आप अपनी वेबसाइट के लिए ट्रैफिक को बहुत ही चीप प्राइस में परचेज कर सकते हैं, खरीद सकते हैं। आपसे वो पैसे ले लेंगे और आपकी वेबसाइट में ट्रैफिक भेजना स्टार्ट कर देंगे और आपको लगेगा कि इतने कम पैसों में इतना ज़्यादा ट्रैफिक आ रहा है, अब तो हमारी अर्निंग होगी। मोस्टली वो बॉट्स होते हैं फ्रेंड्स, बॉट से कभी भी अर्निंग नहीं होगी। ये एक इनवैलिड एक्टिविटी कह सकते हैं, इनवैलिड ट्रैफिक बोला जाएगा, जिसकी वजह से भी Google Adsense का अप्रूवल आपका डिसेबल या फिर सस्पेंड हो सकता है। आप गूगल एडवर्ड को यूज कर सकते हैं, Facebook ads, Bing ads, official ये जो वेबसाइट्स होती हैं इनमें पैसा इन्वेस्ट करके आप अपनी वेबसाइट में ट्रैफिक लेके आ सकते हैं। जो पैसा आपने ट्रैफिक को बाय करने में लगाना है उससे तो अच्छा है आप इन ऑफिशियल एड नेटवर्क्स में पैसा लगा के, गूगल एड्स, बिंग जो आपको मैं बता चुका हूँ उनमें पैसा लगा के आप अपनी वेबसाइट में ट्रैफिक लेके आए। पर आपकी वेबसाइट का कंटेंट इतना अच्छा होना चाहिए, अगर कोई एक बार आपकी वेबसाइट में आए तो डेफिनेटली वो आपकी पोस्ट भी रीड करे, प्लस सेकंड टाइम भी वो इंतजार करे कि आप कब नई पोस्ट लिखेंगे। तो इस चीज का आप ध्यान जरूर रखें। नेक्स्ट पॉइंट है कॉपीराइटेड मटेरियल। ये हर कोई जानता है, पर कहीं की बार गलती कर बैठते हैं, कुछ ऐसा कर देते हैं जिसकी वजह से एडसेंस का अकाउंट सस्पेंड हो जाता है। कॉपीराइट मटेरियल में बहुत सारी ऑप्शंस आते हैं, आर्टिकल, इमेजेस, या फिर आप कह सकते हैं किसी का वीडियो या ऑडियो फाइल हो सकती है, और भी काफी सारी चीजें होती है। अगर आपने किसी की वेबसाइट से उसे कॉपी करके अपनी वेबसाइट में पेस्ट कर दिया, ऐड कर दिया, अपलोड कर दिया, और दूसरी वेबसाइट वाला जहां से आपने कॉपी करा है उसने काउंटर फाइल कर दिया, तो फ्रेंड्स तब भी आपका उस केस में Google Adsense का अकाउंट डेफिनेटली सस्पेंड होगा या फिर वो डिसेबल हो जाएगा। तो इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें। अगर आप किसी से भी कॉपीराइटेड मटेरियल चोरी कर रहे हैं एक तरह से, तो फ्रेंड्स उसको आप क्रेडिट दे, सोर्स लिंक उसकी वेबसाइट का दे, नहीं तो डायरेक्ट आप उससे परमिशन ले ले। मेरे पास बहुत सारे कमेंट्स आते हैं कि भाई हम आपके वीडियोस को या फिर आपकी कुछ इमेजेस को अपनी वेबसाइट में यूज़ कर सकते हैं। मैं उन्हें बिल्कुल येस कह देता हूँ। मैं किसी को भी काउंटर फाइल नहीं करता। बहुत सारी वेबसाइट्स में आपको मेरे वीडियोस मिल जाएंगे, मेरी फोटोज मिल जाएगी, पर मैं ऐसा बिल्कुल नहीं करता क्योंकि उन्होंने मुझसे परमिशन ली और मैंने परमिशन दे दी। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। मैं हर किसी की बात नहीं करूंगा, पर कुछ लोग Google Adsense का अप्रूवल ले लेते हैं उस लैंग्वेज में जिस लैंग्वेज में गूगल अप्रूवल देता है, और कुछ टाइम के बाद अपनी वेबसाइट की लैंग्वेज ही चेंज कर देते हैं क्योंकि उन्होंने अपनी वेबसाइट को अपने एरिया में रैंक करानी होती है और गूगल जिस लैंग्वेज को सपोर्ट नहीं कर रहा, और अगर आप उस लैंग्वेज को यूज करने लग जाएंगे तो डेफिनेटली फ्रेंड्स गूगल को इजीली पता लग जाता है जब उसके बॉट्स आते हैं चेक करने के लिए, क्रॉल करने के लिए कि आपकी वेबसाइट की लैंग्वेज चेंज हो चुकी है। और उस केस में कुछ ही टाइम में, हफ्ता 10 दिन 15 भी लग सकते हैं, कुछ ही टाइम में आपका Google Adsense का अकाउंट डिसेबल हो जाएगा। और अब मैं आपको एक मेजर बात बताने वाला हूँ जो मैंने खुद फेस करी है और उसी के बाद मैंने अपनी वेबसाइट का एक बहुत बड़ा डिसीजन लिया जिसकी वजह से गूगल की एड्स मेरी वेबसाइट में नहीं आ रही।
नॉर्मली मेरी वेबसाइट में जब मैंने अपनी वेबसाइट को रिवील करा था techno vedant को, तो लोग उस पर बैड बैकलिंक्स बनाने लग गए थे और उसके बाद मैं बहुत कोशिश करी थी उन बैकलिंक्स को रिमूव करने की। 1.5 साल के बाद जाके मेरी वेबसाइट का स्पैम स्कोर सिर्फ 1% हो गया था और आज तक मैं उसे मेंटेन करके चल रहा हूँ। यही चीज़ देखते हुए फ्रेंड्स मैंने अपनी वेबसाइट से गूगल की एड्स को हटा दिया है। इसका प्रूफ मैं आपको दिखा देता हूँ, क्योंकि मेरे पास कमेंट्स आते हैं कि भाई ए एड्स के ऊपर एक वीडियो बनाओ, और किसी भी प्लेटफॉर्म के ऊपर मैं ऐसे वीडियो नहीं बना सकता जब तक मुझे खुद उसका एक्सपीरियंस नहीं है। इसका प्रूफ मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले तो मैं आपको ये प्रूफ दिखा देता हूँ। मेरे एक ही एडसेंस से 4 वेबसाइट चल रही है, जिसमें से मैंने 2 में ऑटो एड्स को ऑन करा है और 2 में ऑफ करा है। तो यहाँ से ये कंफर्म हो जाता है कि मेरा Google Adsense का अकाउंट अभी एक्टिव है। यहाँ से मैं आपको एडिट पे क्लिक करके दिखा देता हूँ। एडिट पे क्लिक करने के बाद मैंने ऑटो एड्स को ऑन करा और अप्लाई टू साइट के ऊपर क्लिक करने के बाद सेव के ऊपर मैंने क्लिक कर दिया। यहाँ पर आप देखेंगे मेरी वेबसाइट की ऑटो एड्स ऑन हो चुकी है। और उसके बाद आप देखेंगे फ्रेंड्स मैं ए एड्स को यूज़ कर रहा हूँ, मेरे नाम से ये अकाउंट चल रहा है। पिछले 2 महीने से मैं इसका पे आउट ले रहा हूँ और इसमें डेली पे आउट होता है, तो मुझे ये चीज़ थोड़ी अच्छी लगी। और जो मेरी दूसरी वेबसाइट्स हैं उनके अंदर एडसेंस का अकाउंट चल रहा है और वहाँ से भी अर्निंग हो रही है। और मेरी जो मेन वेबसाइट है जिसके बारे में सब जान चुके हैं उसके अंदर मेरी एडसेंस की एड नहीं है और वहाँ से भी मुझे डेली पे आउट मिल रहा है। तो अगर आप इन पॉइंट्स का ध्यान रखेंगे तो डेफिनेटली फ्रेंड्स आपका भी Google Adsense का अकाउंट कभी भी डिसेबल नहीं होगा, सस्पेंड नहीं होगा। आने वाले टाइम में पॉलिसी अपडेट होती रहती है, चेंजेस आते रहते हैं। हो सकता है आप ये वीडियो कब देख रहे हैं और उस समय शायद पॉलिसी में कुछ चेंजेस आ जाए। अगर आएंगे तो वो भी डेफिनेटली मैं आपको जरूर बताऊंगा। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ मैं आपको फिर से और बहुत जल्दी मिलने वाला हूं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
Where are you now? Atlantis, under the sea. Where are you now?